तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, जब आप अपने password सेट करते हो, चाहे किसी भी चीज़ का password आप करते हो, चाहे जीमेल का हो या आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का, आप जब password सेट करते हो तो आपको किस तरह के password रखने चाहिए और कौन से password स्ट्रांग होते हैं और कौन से password सॉफ्ट होते हैं, आज मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों नोटपास अब password मैनेजमेंट कंपनी ने दावा किया है कि इंडिया के अंदर 17 लाख ऐसे लोग हैं जिनका password है password. तो यहां से आप अंदाजा लगा सकते हो कि भाई आपका जो password है वो कितना वीक है, मतलब जि-, जिसको 17 लाख लोगों ने password बनाया हुआ है, ठीक है दोस्तों। और उसने वर्ल्ड के अंदर तीन कैटेगरीज बताई हैं, जिसका सबसे पहली जो कैटेगरी है वो है 1 2 3 4 5 6, ये password है जो सबसे वीक है, और उससे जो वीक है 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला password है 1 2 3 4 5। दोस्तों ये तीन कैटेगरी हैं password की जो सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं password में। दोस्तों इन तीनों कैटेगरी के passwords को यूज़ किया जाता है। तो मैं आपको बताता हूं अब इंडिया के अंदर किस तरह के password को लोग रखते हैं जो कि उनको बहुत आसान लगते हैं और उनको उनके हिसाब से बहुत स्ट्रांग लगते हैं। लेकिन नोटपास से password मैनेजमेंट कंपनी ने दावा किया है कि ये सबसे वीक password है। तो मैं आपको कुछ नाम बता देता हूं। सबसे पहला 1 2 3 ABC, उसके बाद इंडिया, उसके बाद I love you and triple X and Jai Shri Ram, Allah, Mohammad और वाहेगुरु और एडमिन 1 2 3 जैसे इस तरह के वीक passwords का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों ये इस तरह के password हैं। इस कंपनी ने बताया है कि ये इस तरह के password हैं कि इनको हैक करने में तकरीबन 15 से 20 सेकंड लगेंगी, मतलब ओनली 15 से 20 सेकंड इस तरह के password को हैक करने में लगेंगी। तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप इस तरह के passwords को यूज़ करते हो तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि उनको आप चेंज कर दीजिए। और आप मेरे डिस्प्ले पर देखो, एक यहाँ पर strong password लिखा हुआ है और एक यहाँ पर सॉफ्ट password लिखा हुआ है। जो मेरा strong password है वो आप देख सकते हैं, उसमें हैशटैग वगैरह लगा करके और एट द रेट लगा करके आप इस तरह का strong password रख सकते हैं, जो कि ईजिली से हमारा कोई एक्सेस नहीं कर सकता, ईजिली से कोई भी हमारा इस password को हैक नहीं कर सकता। तो आपको अपने password को स्ट्रॉन्ग बनाओ, और अगर आपने इस तरह के password अभी यूज़ किए हैं जैसा मैंने आपको बताया है तो गाइस उनको चेंज करो, क्योंकि हो सकता है आप अगला नंबर आपका वो हैक होने का। तो I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.